So hello everyone, welcome back to our YouTube channel Sarkari cafe official. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता था कि फेज़ ट्वेल्व का एग्जामिनेशन आज से स्टार्ट होना था, तो आज टोटल चार शिफ्टों में जो एग्जामिनेशन यहाँ पर कंडक्ट हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। एंड उन सभी को मिला करके जो है यहाँ पर कुछ ही यहाँ पर एनालिसिस मुझे पता चला है, जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। जिनका अपकमिंग एग्जामिनेशन है फेज़ ट्वेल्व का, ठीक है, अभी मतलब ये तो आपकी चलने वाला एग्जामिनेशन, तो जिनका भी आगे एग्जामिनेशन है वो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है, ठीक है। क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस टॉपिक से सबसे ज़्यादा जीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, जो कि चार शिफ्टों को एनालिसिस करने के बाद मुझे पता चला है, ठीक है। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अगर आपका सी एच एस एल या फिर सी पी ओ का भी एग्जामिनेशन है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि ये आप लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो सकता है एंड आप भी इस टॉपिक पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, क्योंकि ये मतलब फेज़ ट्वेल्व में भी ऐसा अगर क्वेश्चन दे रही है तो हो सकता है कि C H S L and C P O में भी ऐसा दे। सबसे पहले अगर मैं ओवरऑल बात करूँ पेपर लेवल की, तो पेपर आपका ओवरऑल काफ़ी ईजी आ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। काफ़ी जो पढ़े लिखे बच्चे होंगे वो अस्सी पचासी क्वेश्चन आराम से अटैम्प्ट करके आ रहे हैं, ठीक है। रीजनिंग बहुत ईजी आ रहा है, ठीक है। मतलब मेन प्रॉब्लम जीके में ही है, तो जीके में तो हर लोग को रहता है, लेकिन जीके भी इस बार उतना ज़्यादा डीप में नहीं पूछ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। जो कि मैंने आपको फर्स्ट शिफ्ट में आपको बताया भी था कुछ क्वेश्चन जो कि आपको पता चल रहा होगा, ठीक है। बाकी चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जानते हैं कौन कौन से वो टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो बाकी एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आप सी एच एस एल एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं अभी, मतलब सी एच एस एल को देने वाले हैं अभी, तो देखिए ये तो आप करेंगे ही, मतलब इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैंने बताया उसको तो पढ़ेंगे ही, साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें प्रैक्टिस सेट मिलता है इस बुक में, ठीक है। तो इस बुक्स में से देखिए टोटल आपका ट्वेंटी नाइन सेट्स है, तो आप दिन में लगभग दो से तीन सेट आप जरूर अभी मारिए, ठीक है। इससे भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगे, ठीक है। ये आप बनाइएगा तो आपको पता चलेगा कि कौन कौन से क्वेश्चन आपके नहीं बन रहे, जो जो क्वेश्चन नहीं बनेंगे आप उस क्वेश्चन उस टॉपिक को अलग से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो पूरा फोकस आपको प्रैक्टिस एंड उसको एनालिसिस पे आपको करना है अगर सी एच एस एल और सी पी ओ का एग्जामिनेशन आपका है तो, ठीक है। तो इस बुक को परचेस करने के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप ऑफलाइन मार्केट से भी आप इसको परचेस कर सकते हैं, तो इसलिए आप इसको बाई कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, एक सीट में मैं सारा टॉपिक्स बताने वाला हूँ, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एंड पूरा कोशिश कीजिए कि सबसे पहले आप इस टॉपिक्स को ख़त्म कीजिए, मतलब इसका रिवाइज कर लीजिए। अगर आपने पढ़ा हुआ है तो रिवाइज कर लीजिए, और नहीं पढ़ा तो वन शॉट वीडियो देख करके जो इसको फटाफट से पहले कर लीजिए। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर आप इन सभी को कर लेते हैं तो फिफ्टी परसेंट तक आपका मार्क्स जो है इस टॉपिक से आपका आने वाला है जीके के क्वेश्चन में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर बताते हैं आपको। तो यहाँ पर देख सकते हैं टॉपिक्स, तो यहाँ पर कौन कौन सा टॉपिक्स है, लगभग यहाँ पर अगर काउंट किया जाए तो तीन, तीन छः, तीन नौ और तीन बारह, तीन पंद्रह, एक सोलह टॉपिक्स यहाँ पर है, ठीक है, जो कि मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला इंपॉर्टेंट बैटल्स, ठीक है, आज ही आपको देखने को मिला है, फर्स्ट शिफ्ट में ही दो क्वेश्चन आपको मिला है इंपॉर्टेंट बैटल से। एक आपका आया था आपका कि आपका बैटल ऑफ कन्नौज जो है किसके किसके बीच में लड़ा गया था, और एक आया था आपका बैटल ऑफ नर्मदा, ठीक है। और भी बैटल के क्वेश्चन काफ़ी शिफ्टों में आए हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, हॉट टॉपिक है, आप इसको पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट है स्कीम से क्वेश्चन आया है, यहाँ पर दो स्कीम से क्वेश्चन आया था। पहला तो कि आपका प्रधानमंत्री यहाँ पर जो उज्ज्वला योजना है उससे क्वेश्चन आया था कि पूछा गया था कि उज्ज्वला योजना को कितने वर्षों तक बढ़ाया गया है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आया था। और भी स्कीम से क्वेश्चन आया था, मुझे याद नहीं है, लेकिन स्कीम से भी दो तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिला है टोटल ओवरऑल चारों शिफ्ट में, ठीक है। एंड बात करें नेक्स्ट यहाँ पर क्लासिकल एंड फोक डांस से, तो हर एक शिफ्ट में जैसा कि ये मतलब इतना हॉट टॉपिक है कि हर एक शिफ्ट में इससे क्वेश्चन आता है, तो क्लासिकल एंड फोक डांस से भी क्वेश्चन आया है। क्लासिकल डांस में आपका आया था भारतनाट्यम पहला वाला शिफ्ट में, और यक्षगान आया था, यक्षगान, हाँ यक्षगान भी आया था उसमें, और सेकंड वाले जो शिफ्ट है उसमें भी मतलब आया था इससे क्लासिकल एंड फोक डांस से, ठीक है। फिर सेंसस से आपका क्वेश्चन आया था, एक तो कि फर्स्ट शिफ्ट में आया था कि जो 1951 का जो सेंसस हुआ था, ठीक है, उसमें जो उस समय कौन थे मतलब रजिस्ट्रार, ठीक है, ये क्वेश्चन आया था। तो गोपाल स्वामी मैंने आपको बताया था फर्स्ट शिफ्ट में एनालिसिस करके। फिर सेकंड शिफ्ट में भी क्वेश्चन आया था कि 2011 जनगणना के अनुसार किस धर्म का परसेंटेज कितना है, ऐसा करके कुछ क्वेश्चन था जो कि मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन इस तरीके से क्वेश्चन आया था सेंसस से। उसके बाद स्पोर्ट्स रिलेटेड टर्म, यानी कि कौन सा शब्द किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, उससे क्वेश्चन आया था। अगर मैं आपको बताऊं तो एक फर्स्ट शिफ्ट में जो आपका क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स, मैं आपको देख के अगर बताऊं तो बुल्स आई जो वर्ड है वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो इस तरीके से क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स। उसी प्रकार से फेस्टिवल से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आया था। एक तो कि आपका बोनालू फेस्टिवल पूछा गया था कि बोनालू फेस्टिवल कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, आर्टिकल से तो हर एक शिफ्ट में आया क्वेश्चन, ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट में भी आया था आपका, आ, पूछा गया था 368 आर्टिकल किससे रिलेटेड है, 21 आर्टिकल किससे रिलेटेड है, तो आर्टिकल से भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन बने हैं, तो इसको भी आप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानिए, इसको भी आप पहले ख़त्म कीजिए, ठीक है। उसके बाद यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज से क्वेश्चन आया था कि भारत के कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है वो शामिल है, ठीक है, ये पूछा गया था। उसके बाद दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स, दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन था कि जो आपका मुगल साम्राज्य से पहले जो है दिल्ली सल्तनत पे किसका शासन था, वो आया था क्वेश्चन, ठीक है, तो इससे भी आपका क्वेश्चन आया। उसके बाद मेजरमेंट ऑफ इंस्ट्रूमेंट से क्वेश्चन आया था कि मतलब वायु का जो तीव्रता है उसको किस में मापा जाता है, तो इस तरीके से क्वेश्चन आया था। आईवीसी यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन से भी क्वेश्चन आया है फ्रेंड्स, तो इसको भी आप देख के जाइएगा। बुक एंड ऑथर से क्वेश्चन आया था आपका, ठीक है, बुक एंड ऑथर से आपका दो शिफ्ट में क्वेश्चन आया था, तो ये भी आप मान के चलिए कि इंपॉर्टेंट ही है। उसके बाद इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स, अमेंडमेंट्स का मतलब होता है संशोधन, जो भी संविधान में संशोधन किया गया था, तो एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट मुझे याद है कि एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट पूछा गया था, जिसमें कि शिक्षा को यहाँ पर मतलब बताया गया था कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद सेल्स के बारे में बताया गया था, सेल्स के बारे में पूछा गया है कि सेल्स मतलब सेल्स से कौन सा क्वेश्चन था वो मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन सेल्स से क्वेश्चन आया है, तो सेल्स से आप जो है जरूर इसको देख के जाइएगा। उसके बाद है इंपॉर्टेंट कमेटी, कमेटी में आपका एक कमेटी जो कि आया था फ्रेंड्स, आपको मैं बता दूं वो था तेंदुलकर कमेटी से क्वेश्चन आया था, और भी दो तीन कमेटी से क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, चारों सीट में मिला करके, तो कमेटी भी आप देख के जाइएगा, इंपॉर्टेंट कमेटी। एंड लास्टली बात करें दोस्तों करेंट अफेयर्स के, तो करेंट अफेयर्स देखिए आपका जो है जनवरी 2023 के बाद का करंट अफेयर पूछ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है, लगभग एक साल तक का, तो आप इसको जो है अच्छे से पढ़ के जाइएगा जनवरी 2023 से लेकर के अप्रैल या फिर मई तक, ठीक है, अप्रैल या मई तक कोशिश कीजिए, जनवरी 2023 से लेकर के मई 2024 तक, तो उसमें ही आपका करंट अफेयर्स आने वाला है, ठीक है। करंट अफेयर्स में आपका था एक नाइनटीन्थ एशियन गेम्स था शायद, ठीक है, हाँ उससे क्वेश्चन आया था। तो इस तरीके से जो है आपका मतलब इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले आप इन टॉपिक्स को करके जाइए, आप जो है फ़ायदे में रहिएगा, ठीक है। अगर आप इन सभी को भी कर लेते हैं तो समझिए कि फिफ्टी परसेंट काम आपका यहाँ से हो जाने वाला है, ठीक है। बाकी अगर आपने पहले से पढ़ा हुआ होगा तो वो भी आपको हेल्प करेगा। तो इस तरीके से जो है आप जीके को और ज़्यादा यहाँ पर जो है मतलब बूस्ट कर सकते हैं स्कोर। पेपर ज़्यादा मतलब आज के हिसाब से बात किया जाए तो आज आपका पेपर बहुत ही ईजी था, ठीक है। एक एवरेज मतलब बच्चा जो जो पढ़ के लिख के जा रहा है वो आराम से 80 प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। बाकी आप सब लोग मुझे अपना राय दीजिए कि आपका एग्जाम आज कैसा गया। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं फ्रेंड्स। बाकी अगर वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।